कुराडी में तीन दिन से लापता मासुम चार वर्षिय बच्चे का शव मिलने से खलबली मची है एक कैनल से बच्चे का शव बरामत हुआ, इस घंटा के बाद से परिसर में शोक की लहर चाई है शनिवार को कुराडी से शाम चार बज़े से लापता हुए बॉबी उर्फ आनन पंकच सोंख हुआ इस चार वर्षिय बालक का शव 48 घंटे के बाद वारेगाउस्थित नहर में मिला शनिवार को बॉबी उसके घर के पास से लापता हुआ था बॉबी के घर के पास से ही कैनल गुजरता है शायद खेलते हुए बॉबी कैनल में गिर गया और बहकर आगे निकल गया इसके आधार पर ही कोराडी पुलिस काम कर रही थी इसके चलते कोराडी पुलिस ने सिंचाई विभाग से कैनल का पानी बंद करवाया सुमवार को कोराडी पुलिस कैनल सर्च कर रही थी कैनल सर्चिन के दर्मियान सुरादेवी परिसर में कैनल में ही बावबी का शाव तैरते हुए कोराडी पुलिस को दिखाई दिया